जय हिंद, Future Of India पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार और आज के दिन आप जैसे देख सकते हैं ओरिएंट ग्रीन पावर कंपनी के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। आपको पता है कि अभी हाल ही में कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर आए हैं और नंबर अनुमान के मुताबिक नहीं आए हैं, थोड़े से नंबर कमज़ोर आए हैं। उसके बाद शेयर में हल्का फुल्का गिरावट देखने को मिला है। तो यही जानने की कोशिश करेंगे कि गिरावट कितना ज़्यादा मतलब और शेयर प्राइस नीचे जा सकता है, ताकि जो लोग शॉर्ट टर्म में या लॉन्ग टर्म में भी यदि इन्वेस्टमेंट किए हैं तो उनके लिए कोई चिंता की बात है या चिंता नहीं करनी चाहिए, इसके बारे में जानेंगे। और यदि आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है तो आपको इसमें क्या करना चाहिए तथा शॉर्ट टर्म का व्यू है तो आपको इसमें कौन सी रणनीति अपना कर चलना है ताकि ओरिएंट ग्रीन पावर में आपको नुकसान ना हो। देखिए, मेरा मोटिव सिर्फ यही रहता है कि नुकसान की नुकसान हो रहा है तो आपको उस नुकसान की भरपाई हो सके और यदि प्रॉफिट में है तो और ज़्यादा प्रॉफिट आप कमा के उस स्टॉक से बाहर निकले। तो इसलिए ओरिएंट ग्रीन पावर के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। देख सकते हैं ओरिएंट ग्रीन पावर का अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ तो तकरीबन नौ रुपये बीस पैसा के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है और आज के दिन में तकरीबन अढ़ाई परसेंट के आसपास इसमें गिरावट देखने को मिला है। एक दिन में अढ़ाई परसेंट का गिरावट एक छोटी सी कंपनी में ये मायने रखता है। ओवरऑल यदि देखेंगे तो सिक्स मंथ में ये स्टॉक तकरीबन साढ़े आठ परसेंट के आसपास टूटा है। हालांकि पिछले सिक्स मंथ में देखेंगे तो काफ़ी अच्छा रिटर्न भी जनरेट करके दिया। यहाँ से देखिए जिन लोगों ने निचली स्तर पर बाई किया था और ऊपर निकला, मैं आपको स्क्रीनर की वेबसाइट पर अच्छे से समझाऊंगा। तो जिन लोगों ने यहाँ पर बाई किया होगा और यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया होगा तो जाहिर सी बात है थोड़ी बहुत स्टॉक में करेक्शन आएगी। यदि एक मंथ में देखेंगे तो एक मंथ में तकरीबन बीस परसेंट के आसपास स्टॉक टूटा है। एक सप्ताह में देखेंगे तो दस परसेंट, यानी कि जैसे क्वार्टर का रिजल्ट आया थोड़ा सा कमजोर आया तो ये जो टूटने का रफ्तार है इस स्टॉक का थोड़ा तेज हो गया है। और एक दिन में जैसे मैंने बताया अढ़ाई परसेंट के आसपास स्टॉक टूटा है। अब देखिए इसके टूटने की वजह से कंपनी के मार्केट कैप पर भी थोड़ा सा प्रभाव पड़ते हुए दिख सकता है। अभी छः सौ पंचानवे करोड़ के आसपास इस कंपनी का मार्केट कैप चल रहा है। और स्टॉक टूटने के पीछे की वजह क्या है, एक बात स्पष्ट है कि इसमें जब सेलिंग प्रेशर बढ़ेगा तभी स्टॉक में ज़्यादा करेक्शन आता है। और सेलिंग प्रेशर इस वजह से बढ़ रहा है क्योंकि कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर थोड़े से अच्छे नहीं आए तो लोग डर के इसके स्टॉक को बेच रहे हैं कि कहीं उन्हें और ज़्यादा नुकसान हो जाए, जबकि ऐसा नहीं है। सिर्फ एक क्वार्टर के रिजल्ट के बदौलत कंपनी खराब नहीं हो जाती। यहाँ पर देखेंगे आज के दिन इस स्टॉक में तो तकरीबन एक लाख बहत्तर हज़ार छाछठ सात सौ छाछठ इतने शेयर्स आज बाइंग किए गए हैं, जबकि सेल्स ऑर्डर में देखेंगे तो तकरीबन पाँच लाख छियालीस हज़ार एक सौ तिरानवे शेयर्स आज इसमें सेल किए गए हैं। यानी कि जो सेलिंग की संख्या है वो बाइंग से अधिक है, बाइंग करने वाले कम है और सेल करने वाले ज़्यादा हैं। तो जब सेलिंग प्रेशर किसी स्टॉक में आएगा तो उसमें करेक्शन आएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं ये स्क्रीनर का साल भर का चार्ट है। साल भर के चार्ट में देखिए कि जब स्टॉक यहाँ से यहाँ तक कंसोलिडेट कर रहा था, यानी कि दो प्राइस के बीच में फंसा हुआ था, तो जो लोग पुराने खिलाड़ी हैं इस मार्केट को उनको पता है कि कंसोलिडेशन से जब स्टॉक बाहर निकलता है तो नाइन्टी परसेंट चांस होता है स्टॉक के ऊपर जाने का। तो जो माहिर खिलाड़ी वो यहाँ पर टिका कर सबसे निचले स्तर पर बाई करके बैठे हुए थे कि जैसे इस रेंज को ये ब्रेक करेगा प्रॉफिट बुक कर लेंगे। तो अभी इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ पर जैसे ये स्टॉक इस रेंज से बाहर निकला, कुछ लोगों ने प्रॉफिट बुक करना चाहा और कुछ लोग प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। तो यहाँ पर जिन लोगों ने प्रॉफिट बुक किया उसकी वजह से स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल रहा है। और तब तक आ गया कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर, और क्वार्टर थ्री के नंबर आप देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ तो ये कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट है। और यहाँ पर देखिए अभी जो कंपनी के क्वार्टर के नंबर आए हैं इसमें जो कंपनी का सेल्स हुआ है दिसंबर क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर थ्री में, वो सिर्फ अट्ठाईस करोड़ सैंतीस लाख का हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में आप देखेंगे यानी कि सितंबर क्वार्टर रिजल्ट में तो ये एक सौ सात करोड़ का हुआ था।
यानी कि थ्री डिजिट में था और वो कम होकर सेल्स टू डिजिट में आ गया है। तो ये थोड़ा सा मतलब चिंता वाली तो बात है ही कि इतना कम सेल्स क्यों हुआ ओरिएंट ग्रीन पावर में पिछले तीन महीनों में। और जब सेल्स में कमी आई है तो उसकी बदौलत यदि आप देखेंगे तो इस कंपनी का जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट अभी सिर्फ नौ करोड़ चौहत्तर लाख के आसपास हुआ है दिसंबर क्वार्टर रिजल्ट में, यानी कि क्वार्टर थ्री में, जो कि पिछले क्वार्टर में तैंतीस करोड़ के आसपास था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट में भी काफ़ी कमी आई है। तो ओवरऑल जब सेल्स में कमी आया है तो प्रॉफिट में कमी आना स्वाभाविक है। और ये एक और बड़ी चिंता की बात है कि निवेशक इस कंपनी का डरे हुए और इस स्टॉक को घबरा के बेच रहे हैं। जबकि यहाँ पर यदि मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि ओरिएंट ग्रीन पावर का फंडामेंटल इतना मजबूत है कि इस कंपनी का बुक वैल्यू है तकरीबन सात रुपये के आसपास, और सात रुपये से देखिए कंपनी का जो शेयर प्राइस है ऊपर है, तो मतलब बुक वैल्यू से शेयर प्राइस ऊपर ही होना चाहिए। और सामान्यतः आजकल के जो penny stocks देखेंगे तो उसका बुक वैल्यू इन दिनों माइनस में होता है, लेकिन इस कंपनी का प्लस में है और वो भी सात रुपये के आसपास। ये काफ़ी बड़ी बात है, छोटी बात नहीं है। इसके अलावा स्टॉक का पीई भी अभी काफ़ी शानदार है, मतलब इस लेवल पर बाई किया जा सकता है, तकरीबन इकतीस के आसपास है, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो इस कंपनी का जो आर ओ ई है आठ परसेंट के आसपास है और आर ओ सी है एक परसेंट के आसपास है। ये भी इन दोनों जो penny stocks होते हैं उसमें माइनस में होते हैं, लेकिन ये पॉजिटिव में है। ओवरऑल कहने का मतलब ये कंपनी का फंडामेंटल काफ़ी मजबूत है, आपको उतनी चिंता करने की बात नहीं है। और जब फंडामेंटल मजबूत है तो सिर्फ एक क्वार्टर के रिजल्ट में यदि सेल्स में कमी आ जाती है जिसकी वजह से कंपनी के प्रॉफिट में कमी आ जाता है, तो इस वजह से निगेटिविटी फैल जाती है। और जो हालांकि जो मार्केट के दिग्गज खिलाड़ी हैं वो इस शॉर्ट टर्म की गिरावट से नहीं घबराते हैं। एक क्वार्टर का रिजल्ट यदि खराब भी आ जाता है तो उससे वो चिंता नहीं करता और वो अभी भी इसमें बने हुए हैं। यहाँ पर ये जो इसका सपोर्ट लेवल है, देखिए यहाँ पर फिर से इसका प्राइस आ रहा है डाउन। अब यहाँ पर आएगा फिर सपोर्ट लेगा फिर प्राइस ऊपर उठेगा, तो जो लोग बने हुए हैं उनको तो प्रॉफिट हो जाएगा। कुछ लोग यहाँ पर सपोर्ट के पास बाई करेंगे, कुछ लोग एवरेजिंग करेंगे, तो उनको फिर आने वाले समय में जब इस यहाँ पर सपोर्ट लेकर प्राइस ऊपर उठेगा तो प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन जो लोग डर कर घबरा कर अभी इस कंपनी के शेयर को यहाँ पर बेच के निकल जा रहे हैं, वो दोबारा जब प्राइस बढ़ेगा तो उसका बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि ओरिएंट ग्रीन पावर में आपको कुछ नहीं सोचना है। Orient green power wind turbine बनाने वाली कंपनी है, रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में कंपनी काम करती है और आपको पता है कि रिन्यूएबल एनर्जी का इन दोनों काफ़ी डिमांड है। ये एक ट्रेंडिंग सेक्टर, आने वाले समय में इसका डिमांड और बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है कि जो छोटी कंपनियां हैं उनके शेयर प्राइस में भी तेजी आएगी। इसलिए आपसे मैं निवेदन करता हूं तो आप प्लीज़ इस पर भरोसा रखिए, अपने इन्वेस्टमेंट पर भरोसा रखिए और इसमें तसल्ली से बने रहिए, आपका एक रुपये का भी नुकसान नहीं होगा, ये मैं आपसे कह रहा हूँ। ओवरऑल कंपनी के बारे में जो बातें थी मैंने आपको बता दी, फिर भी यदि आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है, सवाल है तो हम comment में जरूर पूछिएगा, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करने के लिए आप मुझको Instagram पर फॉलो कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।